अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी माशाल्लाह ये है जी सुबह का टाइम, बच्चे जा चुके थे स्कूल और जाने के बाद फिर ये होता है कि घर के काम काज जितने भी छोटे बड़े होते हैं वो कर लेती हूँ, क्योंकि बच्चों के हो रहे हैं फ़र्स्ट टर्म, जल्दी आ जाते हैं साढ़े ग्यारह बजे ही। सुबह उनको अंडा स्लाइस दे देती हूँ, क्योंकि ये होता है कि मम्मा हम अंडा पराठा नहीं खा के जा रहे, हम आके खाएँगे। फिर जब वो आते हैं तो बस ये भी आ जाते हैं और फिर मैं भी इनके साथ ही नाश्ता कर लेती हूँ, प्रॉपर नाश्ता बना के। ज़ाहिर बात है बच्चे जब पढ़ के आते हैं उनको बहुत ज़्यादा भूख लगी होती है, तो बस यही होता है कि खा लें, उसके बाद फिर ये एक घंटे बाद अपना अकेडमी चले जाते हैं। तो बस यही घर की रूटीन होती है। और टाइम से मुझे यही होता है कि घर के सारे काम करके, इनको नाश्ता दे के, बर्तन धो के, नीचे किचन भी नीट एंड क्लीन करके ना, फिर मेरा होता है कि नमाज़ पढ़नी होता है, कुरान शरीफ पढ़ना होता है, तस्बीहात जो मेरी हैं रूटीन की वो पढ़नी होती हैं। अगर ये ना करूँ तो यकीन जाने मुझे सुकून ही नहीं मिलता, जैसे अजीब सी मुझे घबराहट, परेशानी सी, जैसे अजीब सा, जैसे एक एनर्जी सी नहीं होती। और सारा दिन यही होता है कि भाई ये तस्बीह मैंने नहीं पढ़ी और आज मैंने कुरान शरीफ नहीं पढ़ा। नमाज़ तो माशाअल्लाह हम अदा करते हैं, लेकिन तस्बीहात या कुरान शरीफ में से दोनों में से एक चीज़ हमारी स्किप हो जाए तो यकीन जाने अजीब सी ना, जैसे कि अल्लाह ना करे कुछ हो ना जाए, ये ना हो जाए, अजीब से वसवसे से आते हैं। तो यही हमारी ज़िंदगी का मकसद है, दीन और दुनिया हमें साथ लेके चलना पड़ता है। दुनिया चले ना चले लेकिन दीन हमें साथ लेके चलना ही चलना है। ये हमारी आखिरत को बेहतर बनाएगा और इसके बग़ैर हमारी ज़िंदगी नामुकम्मल है। तो बस आपने पूरी वीडियो देखनी है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी, क्योंकि आपको पूरी वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा जो कि मैं आप लोगों को आज बात जो बताऊंगी ना, तो आप यकीन करें आपके जो तबक रोशन हो जाएंगे। क्योंकि हम मुसलमान हैं, हम एक मुसलमान के घर जब पैदा होते हैं तो हम पे सारी ये चीज़ें, हज, रोज़ा, ज़कात, नमाज़, उम्रा, ये सब हम पे वाजिब हो जाते हैं, फ़र्ज़ हो जाते हैं। और बस इसको हम फ़र्ज़ के मुताबिक ही लेके चलते हैं कि भाई नमाज़ पढ़नी ही है, कुरान शरीफ पढ़ना ही है, तस्बीह पढ़नी है। बस इसको हम ज़्यादा एक कहते हैं ना कि एक जोश और जज्बा होता है ना, उसके मुताबिक बस हमें पढ़ तो रहे होते हैं, लेकिन हमारा जहन कहीं और होता है, कहीं और ही घूम रहा होता है। नमाज़ पे हम खड़े होते हैं हाथ बांध के और बाकायदा काबे की तरफ मुँह करके, लेकिन हमारे होता है कभी खाना पकाना है, बर्तन धोने हैं, बच्चों को देखना है, कुरान शरीफ पढ़े होते हैं, हमारा जहन कहीं और ही घूम रहा होता है, बाज़ार जाना है, ये करना भी, वो आने वाला है, ये जाने वाला है। बस यही हमारी गहमा गहमी वाली ज़िंदगी है। लेकिन यकीन जाने मैं जब मैंने ब्लॉगर हैं माशाल्लाह से, आप लोग भी जानते होंगे और मैं तो उनकी ये कह लें कि मैं उनको बहुत अच्छे तरीके से जानती हूँ। मैंने जब से उनकी वीडियो देखी है तो बस मेरा जो है ना अब खैर माशाल्लाह पहले भी हम पूरे एक पुरसकून माहौल में नमाज़ अदा करते हैं, कुरान शरीफ तस्बीहात करते हैं, लेकिन जब मैंने उनकी देखी है ना वीडियो तो मैं मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए और अजीब सी मेरे जैसे जिस्म पे ऐसे।
जैसे कपकपाहट जैसे तारी नहीं हो जाती वो हो गई, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी के बारे में बता रही थी। वो ये बता रही थी कि पहले वो हिंदू थी, गैर मुस्लिम थी, गैर मज़हब से थी, और जब उन्हें पता चला इस्लाम के बारे में, इनकी गहराइयों के बारे में, तो वो ख़ुद पे ख़ुद इसकी तरफ आई और उनका ये कहना है कि अल्लाह ने मुझे हदायत दी और अल्लाह ने ही मुझे अपनी तरफ पलटा और मुझे किसी ने कुछ नहीं कहा, ना मैंने कभी इस्लामी कोई हिस्ट्री पढ़ी, ना मैंने कोई वीडियो देखी, कुछ नहीं देखी। जब मैं इस तरफ आने लगी तो काफ़ी लोगों ने मुझे कहा कि तुम ये अपनाओ नहीं, क्योंकि इस्लाम बहुत ज़्यादा, अल्लाह माफ़ करे नाज़ुबिल्लाह, बहुत सख्त एक मज़हब है। ये चार दीवारी में औरत इसमें बंद होके रहती है, निकाब करना पड़ता है, कहीं पार्टीज़ में नहीं जाना होता और अपने किसी कज़न से बात नहीं करनी होती, हाथ मिलाना नहीं होता और मर्दों से गपशप नहीं, जैसे कहते हैं ना फ्री होके गपशप लगाना, और कहीं आपको घूमने फिरने नहीं दिया जाएगा, किसी से बात नहीं करने दी जाएगी और आपको ऐसा लिबास नहीं पहनना पड़ेगा, आपको एक तंबू सा पहन के बाज़ारों में जाना पड़ेगा, आपको घबराहट होगी, परेशानी होगी, बहुत ज़्यादा ये सख्त मज़हब है। लेकिन कह रही मैंने उनकी एक ना सुनी और यहाँ तक कि जब उन्होंने माशाअल्लाह से मज़हब अपनाया इस्लाम, तो उनके अपने घर वालों ने उनको छोड़ दिया, यहाँ तक कि हत्ता उनके माँ बाप ने, उनके बहन भाइयों ने, और वो ज़ारो कतार वो रो रही थी, ज़ारो कतार के मुझे अपने घर वाले बहुत याद आते हैं, मैं अकेली रहती हूँ, मुझसे कोई नहीं मिलता और बस मैं पाँच वक्त की नमाज़ अदा करती हूँ कुरान शरीफ की। मैं अब एक मैंने अकेडमी ज्वाइन की है, वहाँ मैं पढ़ती हूँ और बाकायदा सीखती हूँ तर्जुमे के साथ, और और नमाज़ जब मैं पढ़ती हूँ पाँचों, तो कोई ऐसी नमाज़ नहीं है जिसमें मैं रो के ना उठूँ, अल्लाह से फ़रियाद करके ना उठूँ कि या अल्लाह मुझे इस पर मतलब इससे मुझसे जुड़े रखना और मैं इससे हटूँ ना और ये मेरे दिल में अंदर तक ये रहे। और बस बहुत ज़्यादा वो रो रही थी इस्लाम को पढ़ के, इसको तालीमात हासिल करके। तो यकीन जाने उनको देख के ना मुझे एक इतनी खुशी हुई कि हम जो नमाज़ पढ़ते हैं और कुरान शरीफ पढ़ते हैं तो हम ये कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हमें सब जायज़ है, हमें हम मतलब बख्शे हुए हैं, हम सीधा जन्नत में जाएंगे। ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं। पहले हमें अपनी सारी जो हमने गुनाह किए होंगे सब कुछ करके, हमने नमाज़ नहीं पढ़ी होगी, किसी का दिल दुखाया होगा, हम कितनी मतलब लोगों के दिल दुखाते हैं, हम कहते हैं नहीं भाई हम नमाज़ भी पढ़ें, कुरान शरीफ भी पढ़ें, हमें तो हम तो बख्शे हुए हैं, हम तो सीधा जन्नत में जाएंगे, हमें तो माफ़ी ही माफ़ी है। भाई ऐसा नहीं होगा। जितने भी हमने ये गुनाह किए हैं ना, दिन में हम पता नहीं कितने गुनाह करते हैं और कितने माशाअल्लाह से हम अच्छे काम भी करते हैं, लेकिन पहले हमारी इन चीज़ों की पकड़ाई होगी, पहले इनका हिसाब किताब हमें देना होगा, फिर हम जन्नत में दाखिल होंगे। ऐसे हरगिज़ हम जन्नत में नहीं जाएंगे। पहले हमें सारे जवाब देने होंगे, सारी जो हमारी सज़ाएँ वो पूरी करनी होंगी, फिर हम जाएंगे। तो क्या फ़ायदा ऐसे हमें हम ये काम करें और उसके बाद हमें कहीं जाके फिर जन्नत मिले। हमारे एक माथे पे लेबल हो, जो माशाअल्लाह वहाँ जन्नती होंगे। और जब हमारे एक माथे पे लेबल होगा ना कि भाई अपनी सारी जो इन्होंने मतलब लोगों की दिल आज़ारी की और ये ये गुनाह की है, ये इनके माथे पे लेबल लगा हुआ है, तो क्या फ़ायदा ऐसे जन्नत में हम जाएँ। तो हमें क्यों ना हम इन लोगों से सबक हासिल करें कि जो माशाअल्लाह जो दीन जिन्होंने अपनाया है और सदक़े दिल से वो अपना रहे हैं, टाइम पे नमाज़ भी पढ़ रहे हैं और लोगों की दिल आज़ारी भी नहीं कर रहे और सीधे रास्ते पे भी चल रहे हैं। और वो माशाअल्लाह से उन्होंने मज़हब भी अपनाया और दिल और जान से अपनाया और उस पर काबिल यकीन भी हैं। और वो इतना वो ज़ारो कतार जैसे वो रो रही थी, हिचकियाँ होने लग गई, यकीन जाने मेरे भी आंखों से आंसू निकल आए। और बस मैं उनको देखा ना मैंने, तो बस मुझे यही हुआ कि बस घर के काम काज तो हम करेंगे ही करें, इसके बगैर ही तो ज़िंदगी नहीं, ये भी इबादत है। अपने घर वालों को देखना, अपने बच्चों को देखना, अपने घर को लेके चलना, ये तो इबादत है। लेकिन हमें आज से ही ये वादा कर लेना चाहिए अपने अल्लाह और रसूल से कि हम जो भी काम करेंगे उनके मुताबिक करेंगे और दीन इस्लाम को मतलब ऐसे लेके चलेंगे ना कि बस इसके बग़ैर हम कहेंगे कि हमारी ज़िंदगी नामुकम्मल है, इसके बग़ैर हम कदम भी नहीं ले सकते, अल्लाह के हुक्म से पत्ता भी नहीं हिल सकता, तिनका भी नहीं हिल सकता। तो हम क्या हैं, आज हमारी ज़िंदगी है, कल नहीं है, पल का पता नहीं है। और हम सालों का सोच के बैठे होते हैं कि ये ईद पे पकाएंगे, ये रोज़ों में ये करेंगे, ये बना के रखेंगे, लेकिन हमें अपने नहीं पता दीन इस्लाम का कि कितनी गहराइयाँ हैं। हमारा इस्लाम बिल्कुल मुश्किल नहीं है, लेकिन हमने ख़ुद इसको मुश्किल बना रखा है। तो ये हमारा इस्लाम बहुत बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा आसानियाँ हैं, मुश्किल नहीं है। अगर आप अपनाने पे आए तो खुदारा आज से अल्लाह से माफ़ी मांग लें, घर के काम काज करें, बच्चों को देखें, सब कुछ लेके चलें, लेकिन बस दिल से मुतमईन हो कि हम जो इबादत कर रहे हैं ना, ये हम सबके दिल से कर रहे हैं और पूरे खलूस से कर रहे हैं, पूरी नीयत करके कर रहे हैं। कहीं ज़हन अपना ना भटकाएं, कुछ ना भटकें, जो मर्ज़ी कोई कहता रहे। शादियों पे आप जा रहे हैं, पहले नमाज़ अदा करें, सब कुछ अदा करके घर के काम काज करके, लेकिन नमाज़ ज़रूर अदा करें। अपना सब कुछ करके आपने कहीं जाना है। हम कहीं जाते हैं, सब कुछ ये चीज़ें इबादत छोड़ के ना हम घरों में से निकल पड़ते हैं शादियों में जाने के लिए, फ़ंक्शन में जाने के लिए, भाई आके पढ़ लेंगे, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। बस ये बस आपको ये मेरी अगर वीडियो अच्छी लगी हो, मेरा व्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ एक माँ को आपने चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना है और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करना है। आपकी सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है। तो बस इजाज़त चाहती हूँ क्योंकि घर के माशाअल्लाह से सारे काम कर लिए हैं, अब बस अब वज़ू करके नमाज़ अदा करनी है। और अगर मैंने आप लोगों को नमाज़ और कुरान शरीफ तस्बीहात दिखाई तो आप लोग यही कहेंगे कि भाई अपने ये इबादत दिखाई जा रही है, अपनी नमाज़ दिखाई जा रही है, तो भाई अल्लाह का और मेरा है, अल्लाह से जो मैं इबादत कर रही हूँ वो अल्लाह कबूल करने वाला है और अल्लाह ही कबूल करेगा इंशाअल्लाह ताला। तो बस ये बातें आप लोगों को बताना ज़रूरी थी, आप तक पहुँचाना ज़रूरी थी। और अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें उतना कम है कि अल्लाह ने हमें एक मुसलमान और एक रसूल को मानने वाला बनाया। तो इजाज़त चाहती हूँ, अपने अपने प्यार का ख़याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।